आई आपका स्वागत है आज मैं आपसे बात्चीत करने वाला हूँ यह वह नावस्ता में जो लड़के आते हैं और उनका जो अपने माबाप के प्रतिक हुस्सा होता है उसके बारे में मेरे नाव में डॉक्टर दीपक करेकर में मनोविकार सेक्स्रोग सम्मोहन तथा वैसेन मुक्तितग्यों महाराष्टे में अकुला में प्रैक्टिस करता हूँ कभी बार ऐसा होता है कि बच्चों को माबाप लेके आते हैं बच्चा ठीक नहीं पढ़ा ही कर रहा है बच्चा इंट्रुवी करते हैं तो मालूम पड़ता है कि बच्चों को मतलब ये बच्चा जो लाया था ये बच्चों को अपने माबाप के बारती बहुत इजादा गुस्ता था मतलब उसका इतना था कि वो माबाप के साथ में रहना भी नहीं चाहता था और माबाप उसको तो फرض केया कभी थब भी मारी होंगी उसको अ Creo 3 तुमजे करना चाहता मुशे करने ने दिया मुझे पर प्रेशुरा था वच्च्पन सी द्यमी मुझे साथ में बैठा, कॉंसिलिंग के लिए, दो-तीन सेशन हुए, उसको मैंने काफी समझा के बता रहा था मैं उसको, फिर देख बैटे, आप जितने डरे हुए है, या आप को जितना गुस्सा है, या आप जितने अशंकित है अपने बाबाब के बारे में, या आप असाय महसूस करते है, जो भी आप आज है, जो बोलते हैं, मैं बाहर नहीं जा सकता, मैं अकला अकला पसंद करता हूँ, मुझे डेरिंग ने, जो भी आप आज है, वो आप आज है, उसमें आप कुछ नहीं कर सकते, जो हुआ उसके बारे में, क्या कर सकते हैं, ये देखो, कि भई, आपक उनके माबाब ने उनकोबड़ाए प intern रंज रवरिश के। मतलब उनके माबाबने जो किया वो किया। तो वो उनने पासान किया। माता पिता को सम्झाने का है, covenant माता पिता को इप समझा का है तो आप उन से ऐटो, उनकोगो पूचो कि आपका बच्पन कैसा था। उनके वो जब दज साल के आयु में थे, दज साल की उमर थी, वो दो साल के उनमें जाके उनको पूछो. तो उन्होंने क्या किया? उश्लेमें क्या condition थी? उनका परवरिश उनके मापाथ ने कैसा किया? फिर आपको समझ में आ जाएगा, आजाएंगा. उनके पास में जो भी अपिलीडी थी, वो उनने बेस्ट दिया हुआ है, उनने कुछ भी कमी छोड़ी नहीं, जितना अच्छा कर सकते थे उननने किया, ऐसा हो जिसाकता नहीं, उनको जो भी आथा था, उननने किया, उनको जो भी परवरिश उनके मापाप ने किया उनके उपर जो 10 साल के उमर में पुर। वो जो संस्कार में वो बड़े हुए उनकी परवरिश हुई वो उनकी दिमाग में बढ़ा है वहां से उसको मतलब आपको वह भी बढ़ा कर रहे तो जो भी हो गया तो उनकी उपर गुस्ता करने जो नहीं माबाप का एक ही काम था कि आपको पैदा करना और दुनिया में लान कि बढ़ा कि आप माबाप को वी आप मने वह अखान मानू कि उन्होंने आपको बाहर कहीं रस्ते में छोड़नी दिया आपको घर में लाए पैदा करके हॉस्पिल से वह मैं आपको बड़ा किया परवरिश किया में जो भी किया उनका बैस दिया हुआ है और उसके लिए Sec. अपने मापम से जो भी आपका गुसा वह वो वो पूर्न करो कईखुन्नस होगी हो पूर नगरो उन्हेत जो भी किया वो ओकिया जेतन आब आपने पकड़ के रखा ता इतने साल तक माबाब के माफ़े मंगो और उनको बोले कि मैं आपसे प्यार करता हूं। माबाब जो है वो सोर्स है और उनके अविधि प्रती गुसा रखते है तो फिर जंदगी में सफल नहीं हो सकते। तो इसलिए जब उसको मैंने ऐसा counselling किया बच्चे को, तो बच्चा भोले ठीक है मुझा भी समझ में आ रहा है, कि जो भी उनने किया वो किया, उनने करना नहीं चाहिए था, इसको अच्छा नहीं लगा, तब ही भी वो किया उनने बेस किया, चलो ठीक है, आज से मैं उनके सा में एक होने के बाद में उसको बहुत ही ठीक लगा उसका गुस्ता निकल गया और मावाक को मैं मालूँ बढ़ा कि धीरे अभी बच्चा अच्छा हो रहा है कुछ दिन के बाद जब मुझे मिले को बच्चा है स्बुछ अच्छा है और वो जिंदगी में definitely सफ़ल होंगा है सा झाल झाल झाल